नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो सत्र 2021-22 में हमारे नवीन नामांकन हुए हैं, जिनका हमने इस साल कक्षा एक में या किसी भी कक्षा में एडमिशन किया है, उनकी प्रेरणा पोर्टल पर कैसे फीडिंग करनी है। जो बच्चे पिछले वर्ष कक्षा एक में थे या कक्षा दो में थे, वो प्रेरणा पोर्टल पर ऑटोमेटिकली नेक्स्ट क्लास में प्रमोट हो गए हैं, उनकी हमें एंट्री करने की ज़रूरत नहीं है। यदि हमारा विद्यालय कंपोजिट था और कक्षा पाँच का बच्चा कक्षा छः में प्रमोट हुआ है तो वो भी ऑटोमेटिकली प्रेरणा पोर्टल पर अपडेट हो गया है, उनकी भी हमें एंट्री नहीं करनी है। हमें केवल जो हमारे विद्यालय में नवीन नामांकन हुए हैं उनकी प्रेरणा पोर्टल पर फीडिंग करनी है। फीडिंग करने का तरीका बहुत ही आसान है, वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को ध्यान से देखें। आइए चलते हैं हमारी वीडियो पर। सबसे पहले हम अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ओपन करेंगे और वेब एड्रेस डालेंगे Prerna U P dot in. Prerna U P dot in का मेन पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर टॉप पर तीन डॉट बने हुए हैं, इसमें जाकर हम डेस्कटॉप साइट को सिलेक्ट करेंगे। ये हमारा डेस्कटॉप साइट सिलेक्ट हो गया है। अब यहाँ पर ऑप्शन आता है बैंक डाटा अपलोड, इस पर क्लिक करेंगे और अध्यापक लॉगिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक पेज ओपन हो गया है, बैंक अपलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल देंगे जो प्रेरणा पोर्टल पर आपका नंबर फीड है। वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, ओटीपी भेजे पे क्लिक करेंगे। ओटीपी आपके फ़ोन पर भेज दिया गया है, ओके। अब यहाँ पर जो ओटीपी हमें रिसीव हुआ है वो ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे हम। लॉगिन पर क्लिक करेंगे और लॉगिन पर क्लिक करते ही हमारा एक नोटिफिकेशन आ रहा है, you are already logged with another device. Okay पर क्लिक करेंगे। Do you want to log out, okay. अब एक नोटिफिकेशन आ रहा है, you have log out successfully, okay. Do you want to continue log in, okay कर देंगे। अब हमारा प्रेरणा पोर्टल का मेन पेज ओपन हो गया है और हमारा पोर्टल पर लॉगिन हो गया है। यहाँ पर देखिए ऊपर एक ऑप्शन है न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन एनालिटिक्स, इसमें हम जो हमारी कक्षावार छात्र संख्या है वो एनालिटिक्स देख सकते हैं। यहाँ पर सेशन सिलेक्ट करेंगे, सेशन है इक्कीस बाईस और सर्च करेंगे। यहाँ पर देखिए सभी क्लासों के बच्चे हमें शो हो रहे हैं। क्लास टू में दस बच्चे हैं, क्लास थ्री में पच्चीस बच्चे हैं और क्लास वन में कोई बच्चा नहीं है क्योंकि अभी तक हमने उनकी एंट्री नहीं की है। तो अब हम क्या करेंगे, न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और हमारा ये न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर कुछ नोटिफिकेशंस, कुछ हमारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, वो हम ध्यान से पढ़ेंगे। सबसे पहले है, ध्यान रहे कि यदि आपने एक बार छात्र छात्राओं का पंजीकरण कर दिया है तो छात्र छात्राओं को अगली कक्षा में ऑटोमेटिकली सिस्टम के द्वारा प्रमोट कर दिया जाएगा।
सेकंड सेकंड हमारे काम का नहीं है तो हम थर्ड वाला पढ़ेंगे। पिछले चरण के सभी छात्र छात्राएं प्रमोट कर दिए गए हैं, इसलिए सत्र 19-20 में पंजीकृत छात्र छात्राओं को सत्र 20-21 में अगली कक्षा में देखें तथा सत्र 20-21 में पंजीकृत छात्र छात्राओं को सत्र 21-22 में अगली कक्षा में देखें। जो हमारे बच्चे पिछले साल कक्षा एक में थे तो वो इस साल कक्षा दो में हमें शो होंगे। यदि विद्यालय PS with PS merge हुआ है तो कक्षा एक, एक से पाँच दिखेगी। यदि विद्यालय यूपीएस विद यूपीएस मर्ज हुआ है तो कक्षा छः से आठ दिखेगी और यदि विद्यालय पीएस विद यूपीएस मर्ज हुआ है तो कक्षा एक से आठ हमें Prerna portal पर शो होगी। कृपया छात्र छात्रा की एडमिशन डेट में वही दिनांक भरे जिस दिनांक को छात्र छात्रा ने विद्यालय में एडमिशन लिया है। तो जिस डेट को उसने एडमिशन लिया है वो डेट हमें भरनी है और डेट भरने का जो फॉर्मेट है वो है D D M M Y Y. यदि उसका एडमिशन चार जुलाई को हुआ है तो हम लिखेंगे जीरो चार स्लैश जीरो सात स्लैश टू जीरो टू वन। तो ये डेट भरने का फॉर्मेट है। छठा पॉइंट है, यदि कोई छात्र छात्रा कक्षा पाँच से पास आउट होके किसी अन्य विद्यालय में एडमिशन ले रहा है तो उस छात्र छात्रा के लिए आपको Naveen Namankan पंजीकरण करने की ज़रूरत नहीं है। उन छात्र छात्राओं को स्टूडेंट ट्रांसफ़र मेन्यू पर जाकर नवीन विद्यालय में ट्रांसफ़र करें। तो अगर कोई बच्चा किसी विद्या हमारे विद्यालय से पास आउट होके दूसरे विद्यालय में जा रहा है तो हमें स्टूडेंट ट्रांसफ़र एक ऑप्शन है, उस पर जाकर उसको नवीन विद्यालय में ट्रांसफ़र कर देना है। चलिए अब देखते हैं कि नए बच्चे का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। सबसे पहले सेशन सेलेक्ट करेंगे। सेशन है हमारा इक्कीस बाईस। अब हमारा विद्यालय कंपोजिट है तो कंपोजिट पे ऑटोमेटिकली सिलेक्ट है। अब हमें किस क्लास में बच्चे का रजिस्ट्रेशन करना है? हमें कक्षा एक में बच्चे का रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पर ये दिखा रहा है कि अभी बॉयज़ ज़ीरो हैं, गर्ल्स ज़ीरो हैं और टोटल स्टूडेंट भी ज़ीरो हैं। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है student S R number. S R number जो हमने एडमिशन के टाइम पर बच्चों को जो प्रवेश पंजिका में नंबर दिया है वो यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद ऑप्शन आता है एडमिशन डेट का, जिस डेट को हमने बच्चे का एडमिशन किया है वो यहाँ पर हम एंटर कर देंगे। मान लीजिए हमने छः सितंबर को एडमिशन किया है तो यहाँ पर डाल देंगे छः सितंबर। इसके बाद स्टूडेंट का फर्स्ट नेम, जो भी स्टूडेंट का नाम है वो यहाँ पर लिख देंगे। यदि स्टूडेंट का नाम अक्षित कुमार है तो लास्ट नेम में हम लिखेंगे कुमार, और यदि स्टूडेंट का नाम है अक्षित कुमार शर्मा तो मिडिल नेम में कुमार और लास्ट नेम में शर्मा लिखेंगे। इसके बाद जेंडर बॉय, बॉय पर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम डाल देंगे जो बच्चे का फादर का नेम है वो यहाँ पर एंटर कर देंगे। मदर नेम डाल देंगे, मदर नेम हमने यहाँ पर एंटर कर दिया। इसके बाद हम बच्चे की डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे। डेट ऑफ बर्थ एंटर करने का format D D M M Y Y Y Y, तो यहाँ पर हम बच्चे की डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे।
इसके बाद ऑप्शन है आधार अवेलेबल। आधार अवेलेबल में हमारे पास चार ऑप्शन अवेलेबल हैं। पहला ऑप्शन है account holder guardian Aadhaar available, यदि जो है अकाउंट होल्डर है उसका आधार अवेलेबल है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है कि स्टूडेंट का आधार अवेलेबल है या नहीं है। तीसरा है कि अकाउंट होल्डर और स्टूडेंट दोनों के आधार अवेलेबल नहीं है। और चौथा है कि दोनों के आधार अवेलेबल है। तो हमारे पास दोनों के आधार अवेलेबल हैं, तो हमने बोथ आधार अवेलेबल पे क्लिक कर दिया। इसके बाद ऑप्शन आता है मोबाइल नंबर एंटर करने का। हम यहाँ पर जो भी उसके गार्जियन का मोबाइल नंबर है वो एंटर कर देंगे। फिर हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है रिलीजन का। रिलीजन में हिंदू है तो हिंदू, क्रिश्चियन है तो क्रिश्चियन, मुस्लिम है तो मुस्लिम, तो वो हम रिलीजन सेलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर हिंदू है तो हमने हिंदुज़्म पे सिलेक्ट कर दिया। अब ऑप्शन है father mother name as per student Aadhaar. Student के आधार के अकॉर्डिंग फादर या मदर में से किसी एक का नाम हम यहाँ पे लिख देंगे। यदि बच्चे के भाई बहन यहाँ पर विद्यालय में किसी और क्लास में पढ़ते हैं तो सेम फैमिली मेम्बर पे येस आएगा, अदरवाइज़ नो आएगा। अब नेक्स्ट ऑप्शन है कि अकाउंट नंबर अवेलेबल, जो हमने बच्चे का एडमिशन किया है तो उनके गार्जियन का अकाउंट नंबर हमने लिया है या नहीं लिया है, तो येस पर क्लिक कर देंगे, हमने लिया है। अब है रिलेशनशिप विद अकाउंट होल्डर, जो अकाउंट होल्डर है उससे बच्चे का क्या रिलेशन है, तो रिलेशन है फादर का अकाउंट नंबर लिया तो फादर कर देंगे, मदर का लिया है तो मदर कर देंगे। राशन कार्ड टाइप या राशन कार्ड एपीएल है या बीपीएल है, जो भी है वो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे। कैटेगरी बच्चा जनरल है, ओबीसी है, एससी है या एसटी है, तो वो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे। अब is C W S N available, C W S N होता है कि चाइल्ड विद स्पेशल नीड, जो छात्र छात्राएं विकलांग हैं वो सी डब्ल्यू एस एन की कैटेगरी में आती हैं, तो ये बच्चा सी डब्ल्यू एस एन नहीं है। अब हम प्रोसीड टू सेव पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर नोटिफिकेशन आया है छात्र का पंजीकरण सफलतापूर्वक हो गया है। तो इस तरह हमने सफलतापूर्वक कक्षा एक के बच्चे का नवीन नामांकन हमने एंटर कर दिया है। तो इसी प्रकार हम विद्यालय के बाकी बच्चों का भी जो हमारे विद्यालय में नवीन नामांकन हुए हैं उनका रजिस्ट्रेशन हम प्रेरणा पोर्टल पर कर सकते हैं। साथियों, वीडियो अच्छी लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक इससे लाभान्वित हो सकें। तो साथियों, मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।